अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? होपफुली सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे अपने अपने घरों में और हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं, अल्लाह का शुक्र है। And welcome back to my channel. और आज मैं बना रही थी chicken degi qurma और हाजरा मेरे साथ आप लोगों के साथ वॉइस ओवर कर रही हैं। <laughs> यहाँ पर जो है तकरीबन मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए थे और उन्हें वन फोर्थ कप ऑयल में जो है वो फ्राई करा। यहाँ तक कि प्याज जो है वो गोल्डन ब्राउन हो चुके थे और फिर इसके बाद जो है मैंने तमाम प्याज को जो है वो निकाल लिया था एक थाली में और उसे खोल फैला दिया था जैसे, और इनको सुखा लिया था कि इनको जो है मुझे फिर ग्राइंडर में डाल के पेस्ट बनाना था, ठीक है। सारे प्याज मैं निकाल रही हूँ पतीले में से, फिर बाकी बाकी का प्रोसेस फिर स्टार्ट करेंगे। इसमें ऑयल बाकी था, इसी ऑयल में मैं बनाऊँगी। अगर तो मुझे कम लगेगा तो मैं थोड़ा सा और डाल दूँगी, लेकिन मेरे ख़्याल से इनफ था तो मैंने इसमें डाला नहीं था मज़ीद ऑयल। सारे प्याज मैं रिमूव करके इसमें से सारे निकाल लूँगी। और फिर इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ साबित gram masala, जिसमें कि मैंने तीन बे लीफ लिए थे, मतलब tez'paat के पत्ते, और तीन चार जो हैं वो मैंने छोटी वाली elaichi ली थी, दो तीन बड़ी वाली elaichi ली थी और चार पांच लौंगें ली थी, एक डेढ़ inch का tukra daar'chini का लिया था और इसके अलावा जी दस से बारह जो है kali mircheं ली थी। और इनको जो है रोस्ट कर फ्राई कर लिया था, यहाँ तक इसकी अच्छी सी स्मेल आने लग गई थी। और फिर जी इसके बाद मैंने इसमें डाला था lahsan adrak ka pest। Lahsan adrak ka pest तकरीबन मैंने टू टेबल स्पून डाला था भर के और इसको फ्राई कर लिया था अच्छी तरीके से कि इसकी अच्छी सी स्मेल आने लग गई थी, ठीक है। फिर इसके बाद जो है मैंने अच्छा मैं पानी डाल डाल के कर लेती हूँ कि वो फिर छींटे उड़ती हूँ और फिर क्या नाम है जल वल ना जाए, इसलिए इसको अच्छी तरीके से फ्राई करने के बाद फिर जी मैं इसमें डालूँगी स्पाइसेस। वही रूटीन के सिंपल स्पाइसेस हैं। तकरीबन मैंने टू टेबल स्पून जो है मैंने वो पिसी हुई मिर्चें डाली थी और इसके बाद जो है इसको भी मैंने हिला लिया था क्योंकि इसका टेम्परेचर थोड़ा तेज़ था तो मैंने कहा मसाले जल ना जाए तो मैं पानी डाल डाल के जो है वो एक एक करके सारे मसाले डाल रही हूँ। इसके बाद जो है मैंने यहाँ पर तकरीबन टू टेबल स्पून ही मैंने पिसा हुआ dhaniya लिया था। और जी दरदरा क़ोरमा की ट्रिक भी यही है कि अगर आपको सालन का दरदरा चाहिए क़ोरमा तो फिर आप जो है इसमें पिसा हुआ dhaniya थोड़ा ज़्यादा डालें, उससे ये होता है कि सालन आपका जो है वो क़ोरमे का वो दरदरा बनता है। फिर इसके बाद जो है मैंने उसको भी मिक्स करके तो फिर haldi डाल दी थी। Haldi मैंने तकरीबन एक टीस्पून डाली थी और मैं देखे जा रही थी क्योंकि क़ोरमा जो है ना हमेशा सुरखाई पे अच्छा लगता है, तो मुझे ना सुर्ख सुर्ख कौरमा अच्छा लगता है। वो जो काला हो जाता है ना तो फिर वो फिर वो अच्छा नहीं लगता दिखने में। इसके बाद जी तकरीबन मैंने इसमें डाल दिए थे दो टेबल स्पून दही के और उसको अच्छे तरीके से फेंट के मैंने इसमें शामिल किया था और ये तकरीबन तीन पाव के करीब चिकन थी मेरे पास, थी तो किलो, लेकिन मैंने फिर उसमें से थोड़ी सी उठा ली थी, मैंने कहा इतनी फिर वो बच जाएगी। ठीक है, यहाँ पर जो है मैं तकरीबन तीन पाव के करीब चिकन इसमें अच्छे तरीके से वॉश कर लिया था मैंने और मैं अब डाल रही हूँ इसमें और इसको डालने के बाद अच्छी तरीके से हम भुनाई करेंगे कि हमारी जो है वो चिकन जो है वो ताकतवर हो जाए, ठीक है, अच्छे तरीके से वो फूल जाए और वाइट हो जाए और फिर इसको अच्छे तरीके से ताकि इसकी जो एक मखसूस रो स्मेल होती है ना तो वो इसी टाइम पे ख़त्म होती है कि आप चिकन को अच्छे तरीके से भून लें। चाहे कुछ भी बना रहे हो, लेकिन चिकन को भूनना बहुत लाजमी होता है, ठीक है। इसके बाद जो है मैं इसमें पानी डाल दूँगी। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, ठीक है। फिर उसको थोड़ा पकाना भी है। पकाने के बाद फिर आपको देखना है कि अगर तो आपका सालन गाढ़ा हो गया बहुत ज़्यादा तो फिर आप इसमें गर्म करके पानी डालिएगा खौलता हुआ, ठीक है। लेकिन अगर आपका सालन सही है तो फिर आप नहीं डालीजिएगा मज़ीद, ठीक है। यहाँ पर तकरीबन मैंने दो गिलास पानी इसमें शामिल कर दिए थे और फिर मैंने इसको रख दिया था। इसके बाद जी मैं यहाँ पर प्याज जो मैंने ब्राउन किए थे वो तमाम मैं जो है वो ग्राइंडर में डाल रही हूँ इसको पीस, पेस्ट बनाने के लिए। उसके साथ ही मैं इसमें जो है वो दही के शामिल करूँगी। दही के मैं ऑलरेडी टू टेबल स्पून डाल चुकी हूँ और इसमें तकरीबन फोर टेबल स्पून दही के शामिल करूँगी और इसका फ़ाइन पेस्ट बना लूँगी। इसके बाद मैं क्या करूँगी अच्छा मेरे ससुराल में जो है वो पहले ही डाल देते हैं, जहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून सालन में चढ़ाते वक्त डाला था तो एक से डाल देते हैं और फिर प्याज पीस के फिर ऐसे डाल देते हैं बाद में। और मैके में जो है वो प्याज के साथ डालते हैं, पहले नहीं शामिल करते। तो मुझे क्या होता है, मैं बोलती हूँ अल्लाह दोनों के साथ पक जाए, तो फिर जो है ना मैं, मुझे पर्सनली मैं प्रेफर करती हूँ कि सालन में भी थोड़ा सा डाल दूँ और इसके साथ भी मैं बाकी का डालूँ, तो इस तरीके से मैं डालती हूँ और इस तरीके से अब अच्छा भी बहुत बनता है। आप भी कभी डाल के देखिएगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही शानदार जो है वो कौरमा आपका तैयार होगा। यहाँ पे मुझे मिर्चें कम लग रही थी, मतलब सालन की सुरखाई कम लग रही थी, तो मिर्चें तो खैर ज़्यादा नहीं हुई थी। तो यहाँ पर जो है मैंने थोड़ी सी पिसी हुई मिर्चें भी यहाँ पर ऐड करी हैं और जब मेरा सालन की शक्ल सुर्ख हो गई थी ना तो फिर और इसका ऑयल भी सेपरेट हो गया था, तो फिर मैं यहाँ पर प्याज दही का जो पेस्ट बनाया था मैंने वो यहाँ पर शामिल कर रही हूँ और फिर इसको डाल कर तो फिर दो मिनट के लिए फिर भूनूँगी। और अच्छा यहाँ पर ये याद रखें कि चिकन को ना ओवर कुक नहीं करना है कि वो टूटने लग जाए, ठीक है। तो पानी जो पहले ही मैंने दो गिलास डाला था तो आप भी दो गिलास ही, अगर आप बीफ का बना रहे हैं ना तो फिर पानी भले फिर ज़्यादा शामिल कर दें तो उसमें इतना मसला नहीं होता, लेकिन चिकन हो गई तो इसमें तो फिर हम थोड़ा हाथ रोक कर ही पानी का यूज़ करेंगे कि ये जो है फिर वो जल्दी टूट जाती है, ठीक है। यहाँ पर जो है मैंने उसको भी डाल के भून लिया और फिर से पानी ऑयल जो है वो सेपरेट हो गया और फिर मैं इसमें बाकी जो है वही जग जो है उसमें पानी डालकर तो मैं उसको हिला के सारा का सारा जो है मैं इसमें दही और प्याज का मिक्सचर भी शामिल कर लूँगी और पानी भी शामिल हो जाएगा इस तरीके से और वो ज़ाया भी नहीं होगा।
ठीक है, इसको फिर अच्छी तरीके से जो है मैंने मिक्स करके तो पानी भी डाल लिया, मज़ीद थोड़ा सा और पानी शामिल करूँगी और मैं इसको रख दूँगी तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए low to medium to low flame पर। सही है मतलब थोड़ी सी ज़्यादा और थोड़ी सी कम भी दरमियानी आंच पे रख दूँगी, ठीक है। दो मिनट के लिए और फिर पाँच मिनट के लिए जो है बिल्कुल मैं दम वाली आंच पर रख दूँगी, सारा ऑयल ऊपर आ जाएगा। देखें यहाँ पर आ चुका हुआ है और मैं इसमें तकरीबन वन टेबल स्पून जो है मैंने उसमें kewra water का शामिल किया था, ठीक है। और मज़ेदार जो है वो कोरमा तैयार हो गया था, बहुत ही मज़ेदार था अल्हम्दुलिल्लाह, सबने बहुत शौक़ से खाया था। इसके बाद मैं बना रही थी SHEER KHURMA। अच्छा ये उसी दिन की वीडियो है, मतलब संडे की है कि मैं जो है वो कोरमा और SHEER KHURMA बनाया था। मेरी नंद आई थी तो उसके लिए बनाया था मैंने, और उसी दिन वो मैंने मैक्रोनी भी बनाई थी। अच्छा यहाँ पर जो है मैं थोड़ी सी सेवइयाँ ले ली थी, तकरीबन मैंने एक, एक कटोरी के बराबर के ना, और हाफ़ के जी तकरीबन मिल्क हो चुका हुआ था, ठीक है। यहाँ पर जो है मैंने SHEER KHURMA बनाने के लिए थोड़ा सा घी डाला था, उसमें दो इलायचियाँ जो है उनके मुंह खोल के डाल दिए थे, ठीक है। फिर इसके बाद सेवइयाँ डाल के उनको थोड़ा सा रोस्ट किया था घी में। इसके बाद जो है मैं इसमें दूध डाल दी हूँ, तकरीबन एक कप के बराबर मैंने इसमें दूध डाल दिया था, तकरीबन एक पाव के करीब। और फिर मैंने इसमें चीनी तकरीबन फोर टेबल स्पून शामिल करी थी। इसके बाद जो है मैंने तकरीबन फोर टेबल स्पून ही जो है मिल्क पाउडर का लिया था। आप कोई भी मीठा बनाया ना उसमें सूखा दूध जो है वो आ, उसका इस्तेमाल करेंगे ना तो बहुत ही अमेज्ड फ्लेवर निकल कर आता है। सही, उसको एक कप पानी में मैंने जो है वो घोल लिया था, तकरीबन फोर टेबल स्पून जो है मैंने सूखे दूध के उसको भर भर के लिया था, ठीक है, और इसमें शामिल कर दिया। और फिर इसको इतना पकाया कि हमारी सेवइयाँ जो हैं वो गल गई थी और रेडी हो गई थी और जो है ना बहुत अच्छी बनी थी। उसके बाद मैंने उसमें मेवा भी काट के डाला था, लेकिन जो है मैं अनफॉर्चुनेट उसकी वीडियो नहीं ले सकी। फिर सोच रही थी बाद में कि जब सब खाना खा रहे थे तो फिर थोड़ी सी वीडियो ले लेती, लेकिन फिर इतना हबड़ दबड़ हो जाता है ना घर में, तो फिर याद ही नहीं रहा मुझे। चलें नेक्स्ट टाइम के लिए फिर इंशाल्लाह मैं इसके फ़ाइनल लुक भी दिखाऊंगी, ठीक है। इसके बाद जी है मेरी नेक्स्ट दूसरे दिन की है वीडियो, और इसमें मैं बना रही थी चने की दाल, और उसमें तकरीबन मैंने एक कप चने की दाल ली थी और उसमें मैंने तकरीबन दो बड़े बड़े पीसेस जो है वो बहुत बड़े भी नहीं थे चिकन के डाल दिए थे। इस तरीके से आप बनाएंगे ना इसमें तो चिकन का फ्लेवर आता है और फिर इतने मज़े की ये दाल बनती है। आप राइस के साथ खाएं, इसके अलावा आप होटल की रोटी हो गई ना आप उसके साथ खाएं, इतने कोई मज़ेदार ये दाल बनती है ना, कभी ट्राई कीजिएगा। अगर आपने इस तरीके से कभी नहीं बनाई तो आपको ज़रूर पसंद आएगी इंशाल्लाह।
ठीक है, यहाँ पर तकरीबन मैंने एक दरमियानी मैंने आपको प्याज दिखाई थी, उसका मैंने हाफ़ इसमें डाला था और हाफ़ मैं इसमें भगार में डालूँगी, ठीक है। हाफ़ मैंने प्याज इसमें कट करके डाली थी, एक मीडियम सा टमाटर था तो उसे भी पील करके मैंने इसमें कट करके डाल दिया था। इसके बाद जो है इसमें मैंने हाफ़ टी स्पून हल्दी का डाला था और एक टेबल स्पून pisi mirch डाली थी और नमक नमक आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद मैंने थोड़ी सी जो है ना वन वन मतलब हाफ़ टी स्पून कह लें कि मैंने इसमें कुटी हुई मिर्चें भी शामिल करी थी, इसका अपना ही फ्लेवर होता है। फिर इसके बाद जो है इसमें थोड़ा सा लहसुन अदरक का पेस्ट यानी हाफ़ टी स्पून ही समझ लें, मैंने इसमें डाला था और इसको मैंने चढ़ा दिया था। यहाँ तक कि दाल जो है वो अच्छी तरीके गल जाए दाल और फिर जो है हम इसमें बघार लगाएंगे। और इतने मज़े की कोई दाल बनती है ना, अगर आपने कभी इस तरीके से नहीं बनाई ना तो ज़रूर बना के आप देखिएगा, आपको आपकी फैमिली को, स्पेशली आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगी इंशाअल्लाह। यहाँ पर जो है दाल अच्छी तरीके से गल चुकी थी। आप जितना पानी रखना चाहें रख सकते हैं, मतलब जितनी पतली जितनी गाढ़ी दाल, मेरे हिसाब से ये सही थी। जो मुझे अगर तो गाढ़ी हो जाए बहुत ज़्यादा ना तो फिर हमेशा याद रखिएगा कि गर्म पानी करके डालिएगा, उससे एक तो कुकिंग प्रोसेस नहीं रुकता और सेकंड ये कि उसका मज़ा जो है ना वो ख़राब नहीं होता किसी भी चीज़ का, किसी भी सालन का। हाँ जीरा मेरा साथ दे रही हैं। हाँ यहाँ पर जो है मैं इसमें जो है घोटा लगा रही हूँ, थोड़ा सा हल्का सा घोटा लगाया था कि जो है ना उसका थोड़ी सी दाल खड़ी भी रहे और थोड़ी सी इसमें वो भी हो जाए, तो अच्छा सा वो फ्लेवर निकल कर आता है इस तरीके से भी। हालांकि कुछ प्याज व्याज सब कुछ गल चुका था, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था, ठीक है। इसके बाद जो है मैंने वापस से इसमें बोटियाँ निकाल दी थी कि जो है ना वो फिर वो वो भी फिर इफ़ेक्ट होती, वो टूट जाती। तो इसके बाद जो है फिर मैंने वापस उसमें थोड़ा सा घोटा लगाने के बाद वापस डाल दी थी। यहाँ पे बघार तैयार कर रही हूँ, तकरीबन हाफ़ कप oil ले लिया था, उसमें एक टीस्पून ज़ीरा डाला था और दो लहसुन के जवे कट करके डाले थे। उसके बाद जिसमें मैंने वो हाफ़ प्याज जो था वो इसमें डाल दिया था। अब इस प्याज को थोड़ा सा ब्राउन करने के बाद तो फिर मैं इसमें गोल लाल वाली मिर्चें डालूँगी। पहले नहीं डाली इसलिए क्योंकि बाकी भगारों में मैं सब में साथ में ही डाल देती हूँ, लेकिन यहाँ पर मुझे प्याज थोड़ा सा ब्राउन करना था तो वरना वो फिर मिर्चें जो है बिल्कुल ब्लैक हो जाती हैं। फिर सालन में ब्लैक, दाल में ब्लैक मिर्चें पड़ी हुई हैं तो मुझे पता नहीं क्या होता है। तो इस तरीके से जो है ना आप बाद में डालेंगे ना तो मिर्चें भी आपकी गोल हो जाएंगी और तेल भी पी मतलब वो ऐसी नहीं होती कि वो कड़क कड़क हों, सही होती हैं, ठीक है। तो वो सुरखाई पर ही होती हैं। फिर यहाँ पर जो है मैंने बहुत ज़्यादा ब्लैक नहीं किया था उसको प्याज को, और इस तरीके से मैंने इसमें बघार लगा दिया था। और इसमें फिर मैंने हाफ़ टी स्पून gram masala पिसा हुआ डाला था। यकीन करें इतनी कोई मज़े की दाल बनी थी ना, सब ख़त्म हो गई थी, अल्लाह का शुक्र है। जब सब ख़त्म हो जाता है ना तो फिर मुझे बड़ी खुशी होती है कि कुछ बचा नहीं और सब यूज़ कर लिया, वरना तो ना हटाते हुए फिर दिल दुखता है।
ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपकी फैमिली को, आपके बच्चों को स्पेशली बहुत पसंद आएगी, बहुत जायके वाली दाल होती है और आप इंजॉय कीजिए इसको। कभी होटल की रोटी से खाइएगा, इतने मज़े की लगेगी। और इसके अलावा आप राइस, मैंने इसके साथ राइस बॉईल किए थे और बहुत ही शानदार ये दाल बनी थी। देखें इसका लुक, चने की दाल हम भुनी हुई तो बहुत खाते हैं, इस तरीके से बनाइएगा चिकन में, इतनी मज़े की, इतनी फ्लेवरफुल बनती है कि आप फिर मुझे दुआएं देंगी इंशाल्लाह। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फिर दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा और रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।
बाबा जी।